मेरे प्यारे देश्वाश्यों, इन दिनों पूरे विश्व में स्वच्छ उर्जा, रिन्योबल एनर्जी की खुब बात हो रही है। मैं जब विश्व के लोगों से मिलता हूँ, तो वे शेत्र में भारत की अभुद्पूर्व सफलता की जरूर चर्चा करते हैं। खास कर भारत सोलर एनर्जी के ख्षेत्र में, जिस तेजी से आगे बढ़ रहा है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्दी है। भारत के लोग तो सदियों से, सूर्य से, विशेस रुप से नाता रखते हैं। हमारे हाँ सूर्य की शक्ति को लेकर जो बैज्ञानिक समझ रही है, सूर्य की उपासना की जो परंपराय रही है, वो अन्य जगों पर कम ही देखने को मिलते हैं। मुझे खुशी है कि आज हर देश वासी सूर उर्जा का महत्म भी समझ रहा है, और क्लीन एनर्जी में अपना योगदान भी देना चाहता है। सबका प्रयास की यही स्पिरीट आज भारत के सोलर मिशन को आगे बढ़ा रही है। महरास्टर के पूर्णे में ऐसे ही एक बहत्रीन प्रयास ने मेरा ध्यान अपनी और खीचा है। यहां MSR, Olive Housing Society के लोगों ने टाइक किया कि भी सोसाइटी में पीने के पानी, लीट और लाइट जैसी सामूही कुप्यों की चीजे अब सोलार एनर्जे से ही चलाएंगे। इसके बाद इस सोसाइटी में सबने मिलकर सोलर पैनल लगवाए है। आज इन सोलर पैनल से हर साल करीब 90,000 किलो वाट अवर बिजली पैदा हो रही है। इससे हर महने लगबग 40,000 रुपिय की बचत हो रही है। इस बचत का लाप सोसाइटी के सभी लोगों को हो रहा है।